Hello students, I am Manoj Sonkar. स्वागत है आप सभी लोगों का सुपर कोचिंग टेक्स्ट बुक के इस सेशन में। आज का जो सेशन है बहुत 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 खास है, क्योंकि आपके जो सर हैं Manoj Sir, उन्होंने ही MPPSC Assistant Professor का रिटन एग्जाम जो है वो क्वालिफाई कर लिया है। तो <laughs> वैसे तो आप लोग कहेंगे कि सर इसमें क्या बड़ी बात है, अगर आप कोई एग्जाम देते हैं तो वो तो क्वालिफाई होना ही है। लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ वो स्ट्रेटेजी डिस्कस करने वाला हूं जो स्ट्रेटेजी कभी फेल नहीं हुई, ठीक है, और हमेशा से मेरी स्ट्रेटेजी रही है वो। लगातार मैंने उन स्ट्रेटेजीज को फॉलो किया, लगातार मैं आप लोगों को बताता भी रहा हूं कि किस तरह से आपको तैयारी करनी चाहिए, लेकिन आज उसको थोड़ा सा और डिटेल में करेंगे। और मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि अब ऐसा कोई एग्जाम नहीं रहा है, मतलब जैसे कि हम, हम आपको खुद टीच कर रहे हैं और मतलब <clears throat> असिस्टेंट प्रोफेसर का भी एग्जाम क्वालिफाई हुआ, नेट तो आपको मालूम ही है, सेट भी आपको पता ही है, मतलब लगभग सारे एग्जाम जो सोशियोलॉजी रिलेटेड होते हैं वो सब क्वालिफाई कर चुके हैं। तो एक अच्छा एक्सपीरियंस है और वो एक्सपीरियंस जो है वो आप लोगों को हम लोग, आप लोगों के साथ हम लोग शेयर करते हैं। तो चलिए आज डिस्कशन करते हैं कि क्या वो स्ट्रेटेजी थी, कैसे लगातार हम लोग अपना वैल्यू एनरिचमेंट करते हुए और यूजीसी नेट की ही तैयारी करते हुए, यूजीसी नेट तैयारी के दौरान ही कैसे हम लोग, चाहे वो सीजी सेट असिस्ट, सीजी पीएससी हो, असिस्ट छत्तीसगढ़ का असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर हो, चाहे वो हिमाचल प्रदेश का असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर हो या उत्तराखंड का असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर हो, चाहे यूपी का असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर हो या कोई भी स्टेट के असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर हो या चाहे जेके सेट का पेपर हो या आरपीएससी का पेपर हो, जे जेके पीएससी का पेपर हो, हर एक पेपर को आप केवल एक यूजीसी नेट की तैयारी अगर आप अच्छे से करते हैं तो और क्या आपको करना चाहिए कि साथ ही साथ असिस्टेंट प्रोफेसर का भी एग्जाम आपका क्वालिफाई हो जाए। क्योंकि अल्टीमेटली मायने क्या रखता है, अल्टीमेटली मायने ये रखता है स्टूडेंट्स कि आप फाइनली क्या कर रहे हैं। आपने ये एग्जाम क्वालिफाई किया, आपने वो एग्जाम क्वालिफाई किया, लेकिन आप फाइनली असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम जो है वो आपको जॉब दिलाता है। आप जेआरएफ भी कर लेते हैं, उसके बाद भी आपको जॉब तो करनी है, तो अल्टीमेटली आप कहां पहुंचते हैं, ठीक है। तो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम बहुत इंपॉर्टेंट होता है और हर एक स्टूडेंट को अपने लाइफ में असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम देना है। मगर ये जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बता रहा हूं तो ये केवल असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए नहीं है, ये दुनिया का कोई भी एग्जाम है वो आप क्वालिफाई कर सकते हैं अगर आप इन स्ट्रेटेजीज को फॉलो करते हैं। क्योंकि मैं, आप लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि मेरे पास इतना समय नहीं होता है कि मैं बैठ करके mppsc का सिलेबस रटने बैठ जाऊं।
ठीक, आप लोग ये बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि मेरे पास इतना समय नहीं होता है कि मैं एमपी का जनरल नॉलेज पढ़ने लग जाऊँ, लेकिन फिर भी जो भी एग्जाम देते हैं उसको क्वालिफाई करते हैं। बस ये है कि सोशियोलॉजी रिलेटेड होना चाहिए। क्यों ऐसा हो जाता है, क्यों ऐसी स्टेज आ जाती है, ये मैं आप लोगों के साथ फुल डिस्कशन करूँगा। मगर उसके पहले जो mppsc के मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने MPPSC Assistant Professor का एग्जाम क्वालिफाई किया है और अब इंटरव्यू गाइडेंस उनको चाहिए है, तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक गूगल फॉर्म दिख रहा होगा इंटरव्यू गाइडेंस से रिलेटेड, तो आप उस फॉर्म को फिल कर दीजिएगा और आपको जो हमारी टीम है वो संपर्क कर लेगी और जो इंटरव्यू से रिलेटेड गाइडेंस है वो आपको दिया जाएगा। ठीक, और आपकी पूरी प्रैक्टिस भी कराएँगे कि इंटरव्यू कैसे दिया जाता है, इंटरव्यू में क्या-क्या प्रेजेंटेशन होना चाहिए, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इन सब पर हम लोग बात करेंगे। ठीक है, तो वो फॉर्म भर दीजिएगा। आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात जिसके लिए आप मेरा ये वीडियो बहुत तहे दिल से देख रहे हैं। अगर आपको इस वीडियो से सीखने के लिए मिलता है, जैसे कि आप लोग बताते हैं कि सर हमें आपके वीडियो से बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है, तो सेशन को लाइक कीजिएगा और शेयर जरूर से कीजिएगा, क्योंकि ये खुशखबरी है, है कि नहीं? और खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं, ठीक, दुख बांटने से कम होता है। तो ये खुशखबरी है कि सर का सिलेक्शन हुआ है, तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाइए। ठीक है, और मैं जानता हूं कि बहुत सारे कॉन्ग्रेचुलेशंस के मैसेज मुझे लगातार आ रहे हैं, उसके लिए I am very much thankful to all of you. सबसे पहले स्ट्रेटेजी डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। डिसिप्लिन रहना पड़ता है आपको अपने लाइफ में अपनी स्ट्रेटेजी के साथ। स्ट्रेटेजी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। रणनीति, आपको रणनीति बनानी है। आप रणभूमि में खड़े हैं, आपको रणनीति चाहिए है, पूरे अनुशासन से आपको इसका पालन करना है। ये रणनीति कैसी होगी ये मैं अभी आपके साथ डिस्कस करूँगा, क्या होती है रणनीति, ये सब सारी बातें हम वैल्यू एनरिचमेंट, लगातार जो भी आप पढ़ रहे हैं उसमें आपको वैल्यू एनरिचमेंट करना चाहिए, यानी मूल्य संवर्धन। ये भी मैं आपको बताऊँगा कि ये क्या होता है और कैसे करते हैं। ये वीडियो पूरा शुरू से आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि हर एक बच्चे को ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण लगने वाला है और बहुत important. Full course time table आपको बनाना चाहिए और फिर उसके बाद डेली शेड्यूल भी आपको बनाना चाहिए। चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपकी स्ट्रेटेजी में होता है कि आपको डिसीजन लेना। आपने डिसीजन ले लिया कि आप किस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, आपका मेन फोकस क्या है। अगर आपने यूजीसी नेट क्वालिफाई कर लिया है तो फिर आपका तो एक ही फोकस है कि भाई मेरा असिस्टेंट प्रोफेसर हो जाए। और यदि आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपका मेन मुद्दा है यूजीसी नेट, अब आप चाहते हैं कि यार मैं यूजीसी नेट की तैयारी कर रहा हूं लेकिन मेरा सेट भी हो जाए, मेरा असिस्टेंट प्रोफेसर भी हो जाए, तो आपको क्या करना होता है, एक कॉम्प्रिहेंसिव फॉर्मूला तैयार करना होता है। सबसे पहले आप डिसीजन ले लीजिए कि आप सक्षम है खुद से। आप दो तरह की स्टडी आपकी हो जाती है, एक हो जाती है सेल्फ, दूसरी हो जाती है पेड क्लासेस लेते हैं। ये पूरे आपकी जिम्मेदारी है, आप पूरी तरह से स्वतंत्र हैं, जो आप करना चाहें आप कर सकते हैं अपनी क्षमता के अनुसार। सेल्फ से भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं, पेड से भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं। बस ये है कि आपको दोनों में आपकी वीकनेस और स्ट्रेंथ आपको पता होना चाहिए। अगर आप अपने आप को बहुत ज्यादा वीक फील करते हैं तो फिर आप पेड क्लास ले लीजिए, और आपको लगता है कि यार नहीं नहीं मेरे को तो सोशियोलॉजी अच्छी तरह से आती है और मैं खुद ही कर सकता हूं सब कुछ, तो फिर आप खुद कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। लेकिन अगर आपको कहीं ना कहीं डाउट है, आपको लगता है कि नहीं यार मुझे किसी सपोर्ट की जरूरत है और बिना सपोर्ट के नहीं हो पाएगा और रेगुलरिटी नहीं बन पा रही है, सिस्टमेटिक स्टडी नहीं हो पा रहा है, तो आपको ये करना चाहिए, ठीक है। तो मेन मुद्दा यही है कि यूजीसी नेट के साथ सेट और असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम क्या आसानी से क्वालिफाई किया जा सकता है। तो देखिए एक बात समझ लीजिए कि आसानी से आपको जीवन में कुछ नहीं मिलेगा। आपको ये मान के चलना होगा कि जितना आपके पास है वो सारा आपको देना होगा, यानी आपको 100% चीजें, आपको जो भी आपकी क्षमता है उसका 100% दीजिए, और मैं बता रहा हूं आपका 100% कोई भी एग्जाम दुनिया का क्वालिफाई होगा, ठीक है। तो यूजीसी नेट के साथ कैसे आप दूसरी चीजों की तैयारी कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब आप यूजीसी नेट का अपना सिलेबस बहुत अच्छी तरह से कवर कर लेते हैं। अब मैंने आपको बता दिया कि सिलेबस कवर करने के दो तरीके हैं, एक सेल्फ स्टडी से और दूसरा पेड क्लास से, ठीक। ये आपका अपना डिसीजन है कि आप पेड क्लास लेते हैं, सेल्फ स्टडी करते हैं। सिलेबस सिलेबस आपका कंप्लीटली थॉरो होना चाहिए, पूरा सिलेबस आपका अच्छी तरह से कवर कर लेना चाहिए आपको। एक कोई एग्जाम देखिए, मैं आपको हमेशा कहता हूं, एक साधे सब सधे, सब साधे सब जाए। मतलब अगर आप एक को साध, एक की तैयारी कर रहे हैं बहुत अच्छे से लग के, तो सारी चीजें आपको मिलेंगी। लेकिन अगर आप थोड़ा इसकी, थोड़ा इसकी, थोड़ा इसकी, थोड़ा इसकी, तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। बात समझ लीजिए। और एक बात, भरोसा, भरोसा बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, कॉन्फिडेंस। उस टीचर से आपको पढ़ना चाहिए जिसके ऊपर आपको भरोसा हो।
भरोसा बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्वास। अगर भरोसा नहीं है ना तो फिर आप संदेह में रहेंगे जीवन भर, आप सस्पिशियस रहेंगे, फिर मत कीजिए। अगर आपको पूरा भरोसा है तो लग जाइए जम के और एक ही व्यक्ति को फॉलो कीजिए अच्छी तरह से। और क्या कीजिए, एमसीक्यू, बहुत सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एमसीक्यू। जब आपका सिलेबस थॉरो हो जाता है ना, केवल एक ही चीज है जो आपको आगे ले जाती है, वो है एमसीक्यू। ठीक, अब देखिए, चेक कीजिए कि आपके सेट के सिलेबस में क्या डिफरेंस है, आपके असिस्टेंट प्रोफेसर के सिलेबस में क्या डिफरेंस है आपके यूजीसी नेट से, और उस डिफरेंस के लिस्ट बना लीजिए। जिस भी टीचर से आप पढ़ना चाहते हैं, जिस भी टीचर का आपको पढ़ाना अच्छा लगता है, जिस भी टीचर से आपको समझ में आता है, आपको क्या करना है, उस टीचर को भेज दीजिए कि सर मेरे सेट के एग्जाम में ये ये टॉपिक है जो कि यूजीसी नेट के एग्जाम से डिफरेंट है, या मेरे असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में ये ये चीजें डिफरेंट हैं, ये थिंकर से डिफरेंट हैं और जो कि यूजीसी नेट में नहीं है, तो मैं कैसे कैसे इसको कवर कर सकता हूं, क्या वो तरीका है जिससे कि मैं इनको कवर कर सकूं यूजीसी नेट के एग्जाम के साथ, या मेरे इस एग्जाम की तैयारी मैं कर रहा हूं इसके साथ कर सकूं, उससे पूछिए। और वैसे भी मैं आपको यहां पर ये सारी बातें बताने वाला हूं, तो आप कैसे कर सकते हैं। तो जब आप एमसीक्यू सॉल्व करते हैं ना, तो आप मुझसे पूछते हैं कि सर मैं ये वाला एमसीक्यू सॉल्व करूं क्या, इस ईयर का एमसीक्यू सॉल्व करूं क्या, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिए। जो भी एमसीक्यू आपके पास आता है उसमें सोचने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत नहीं है कि मेरे को करना है कि नहीं करना है, आप करिए, उससे आपका फायदा ही फायदा होने वाला है। और एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है स्टूडेंट्स कि कई सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कभी नोट्स नहीं बनाते हैं और क्वालिफाई कर लेते हैं, लेकिन मेरी आदत बहुत ज्यादा लिखने की है। मेरे पास देखेंगे ना आप, इस तरह के बहुत सारे पेपर्स आपको ऐसे रखे हुए मिलेंगे, मेरी हर एक टेबल पे ऐसे पेपर्स फैले रहते हैं। मेरी नोट्स बनाने की ना बहुत बहुत ज्यादा आदत है, मैं हर चीज को लिख लेता हूं। जैसे मुझे कोई चीज नहीं मिली ना, मैं तुरंत न्यू, नहीं मिली मतलब नहीं मिली नहीं, न्यू, नया कुछ अगर मिल जाता है मैं उसको तुरंत लिख देता हूं, तुरंत नोट कर देता हूं। देखिए इस तरह की मैं ट्रांसपेरेंट शीट भी रखता हूं अपने पास। मतलब जैसे मान लीजिए बहुत ज्यादा बिजी हूं मैं, वो नहीं खोल सकता हूं वो नोट्स, तो मैं इसमें लिख देता हूं ब्लैक कलर के पेन से। अगर मैं इसको व्हाइट कर दूं ना, तो देखिए ये भी ये भी लेटर पैड भी मैं रखता हूं ऐसे, तो देखिए आप इसमें चीजें लिखी हुई हैं। तो फिर मैं इसको क्या करता हूं, मैं इसको बाद में कॉपी कर देता हूं। तो लिखने की आदत डालिए, नोट्स बनाने की आदत डालिए। जितना ज्यादा आप अपने ऊपर वर्क करेंगे ना, उतना फायदा आपको होगा। आप जैसे यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए कि एक टाइम टेबल बना लेना चाहिए कि यार मेरे को इतने महीने में, छह महीने के अंदर मेरे को पूरा अपना सिलेबस कवर करना है। लेकिन अब बहुत सारे बच्चे ये सोचते हैं कि यार मैं एमसीक्यू कैसे करूंगा, मतलब पहले मैं सिलेबस पूरा कंप्लीट कर लूं फिर उसके बाद एमसीक्यू करूं, पीवाईक्यू करूं, तो ये बहुत गलत तरीका है। आपको साथ-साथ में सब कुछ चलाना चाहिए, ठीक है। और वो लिस्ट आप हमेशा अपने सामने रखें कि असिस्टेंट प्रोफेसर के ये थिंकर्स जो हैं वो मुझे कवर करने हैं जो कि यूजीसी नेट में नहीं है। लेकिन जब आप देखेंगे कि जब आप यूजीसी नेट की यूनिट्स जब आप कवर कर रहे होंगे तो उसमें उन थिंकर्स के कॉन्सेप्ट नजर आ रहे होंगे, तो वो कॉन्सेप्ट आप उन थिंकर्स के सामने लिखते चले जाइए असिस्टेंट प्रोफेसर की। मैं आपको रियल बता रहा हूं, यही सबसे जबरदस्त तरीका है, कभी ये तरीका फेल नहीं हुआ है, बहुत सक्सेसफुल तरीका है। और जब भी आपके पास टाइम मिले ना, थोड़ा सा गूगल पे उन थिंकर्स के बारे में सर्च कर लीजिए। वैसे देखिए मैं आपको बता रहा हूं कि मैं एक्स्ट्रा थिंकर्स की पूरी सीरीज ला चुका हूं और प्लेलिस्ट में चले जाइए आप, जो मेरा यूट्यूब का जो टेस्ट बुक का जो चैनल है उस पर चले जाइए, आपको पूरे एक्स्ट्रा थिंकर्स की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और अभी तक कम से कम नहीं तो मैंने 50 से ऊपर ही थिंकर्स जो हैं, 50 या 100 करीब थिंकर्स जो हैं वो मैं कवर कर चुका हूं। और लगातार शॉर्ट वीडियोस, शॉर्ट वीडियोस में नहीं, वीडियोस में, वीडियोस में, रिकॉर्डेड वीडियोस में आपको लगातार मिल रहे हैं नए नए थिंकर्स। तो जो असिस्टेंट प्रोफेसर में जितने भी थिंकर पूछे जाते हैं वो सारे आपको वहां पर मिल जा रहे हैं। उनको कवर कीजिए, लगातार कवर करते रहिए, कवर करते रहिए। ये देखिए 10-15 मिनट के वो वीडियोस होते हैं, 10-15 मिनट के उन वीडियोस को कर लेने से उनसे बाहर कोई क्वेश्चन जाता नहीं है। इसी को क्या कहते हैं, वैल्यू एनरिचमेंट कहते हैं। यही वैल्यू एनरिचमेंट है, कोई बाहर से नहीं आता। जैसे आपने सिलेबस तैयार कर लिया, आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट हो गया, फिर उसके बाद क्या है, जब आप एमसीक्यू देखते हैं तो आपको कुछ नई चीजें सीखने के लिए मिलती हैं, वो वैल्यू है। जो नई चीज मिल रही है वो आपकी वैल्यू है। उसी को क्या करना है, आपको उठा करके अपने नोट्स में डाल देना है, उसको लिख देना है। या अगर आपने मेरी किताब ले रखी है, ठीक है, तो उस किताब में आप नोट करते जाइए, उसमें पेपर फंसा दीजिए, उसको स्टेपल कर दीजिए, उसमें नोट्स बनाते जाइए, बनाते जाइए। कई सारे बच्चे जो है इस बार जेआरएफ क्वालिफाई किए हैं तो वो यही बताते थे कि सर नोट्स बनाने का टाइम नहीं होता था, हमने सोचा था 2 महीने 3 महीने में जेआरएफ हो जाए, और देखिए आज हो गया। तो यही है कि जो किताब थी उसी में हम कवर करते रहे। ये वो किताब है स्टूडेंट्स, सबको बहुत पसंद आई है, बहुत अच्छी किताब है, ठीक है। अमेजॉन पर आपको ये किताब मिल जाती है, पियर्सन की किताब है, ठीक। कवर पेज मैंने आपको दिखा दिया है, तो यही कवर देख लीजिएगा। और किताब जो है वो बहुत महंगी नहीं है, बहुत सस्ती किताब है, ठीक। तो ये किताब आप ले सकते हैं मार्केट से, ठीक है, या अमेजॉन से ले सकते हैं। तो यही स्ट्रेटेजी है, पूरे डिसिप्लिन के साथ आपको इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करना है। और मैं आपको ये भी बता देता हूं कि कैसे आप गूगल फॉर्म भर सकते हैं, या जैसे अभी डिस्काउंट चल रहा है और अगर आप एनरोलमेंट करना चाहते हैं, ठीक, तो कैसे ये जो डिस्काउंट है ये आप अवेल कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। तो थोड़ी देर के लिए मैं अपने आप को यहां पर, मुझे हटाना होगा, मैं हटा लेता हूं थोड़ी देर के लिए, ठीक है, यस। तो चलते हैं उस स्क्रीन पर जहां से आपको गूगल क्रोम दिख जाए। यस, तो ये यूट्यूब है और यहां पर मेरी ये क्लास नजर आ रही है, तो इसी क्लास को देख लेते हैं। अब इस क्लास में ना नीचे जाइएगा ना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यहाँ पर मोर पे क्लिक कर दीजिए, यहाँ पर आपको बहुत सारे लिंक्स दिख रहे हैं। देखिए इसी तरह का आपको इंटरव्यू गाइडेंस का भी गूगल फॉर्म यहाँ पर मिल जाएगा, उसको भर दीजिएगा। अगर आपका MPPSC assistant professor qualify हो गया रिटर्न, तो अब इंटरव्यू के लिए आपको गाइडेंस की जरूरत होगी तो आपको वहां से गाइडेंस मिल जाएगी, ठीक। तो इस तरह से जैसे मान लीजिए आपको अभी ऑफर अवेल करना है कि भाई आप ज्वाइन करना चाहते हैं, तो ये लिखा हुआ है देखिए, click to get the offer, class join करना चाहते हैं, ठीक। तो यहां पर जाकर के आप ये देखिए, ये अप्लाई कूपन लिखा हुआ है, इसको अप्लाई कूपन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे गेट यूजीसी है, इसको हटा दीजिएगा और यहाँ पर MANOJ लिख दीजिएगा और यहाँ पे इसको अप्लाई कर दीजिएगा, तो आपकी जो फीस है वो कम हो जाती है और वो सात हजार चार सौ निन्यानवे रुपये हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह से स्टूडेंट आप कोर्स ले सकते हैं और उसी में आपको गूगल फॉर्म भी मिल जाता है। उस गूगल फॉर्म को आप अगर फिल कर देते हैं तो फिर जो है आपके पास खुद ही टेस्ट बुक की टीम जो है अप्रोच कर लेती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मैं समझता हूं कि आप लोगों को मोटे-मोटे तौर पर आपको समझ में आ गया होगा कि क्या स्ट्रेटेजी रखना चाहिए अगर आप यूजीसी नेट के साथ-साथ असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं। वैल्यू एनरिचमेंट करते रहिए, जो सिलेबस में नया दिया हुआ है वो कहीं मिल जाता है उसको तुरंत नोट कर लीजिए। आप देखिए कैसे यूजीसी नेट के साथ ही असिस्टेंट प्रोफेसर का भी एग्जाम आपका क्वालिफाई हो जाएगा। बस यही एक तरीका है, लेकिन आपको जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, उसमें पूरा मन लगाइए, पूरी शिद्दत से तैयारी कीजिए, देखिएगा आपके दूसरे एग्जाम्स भी जो है वो क्वालिफाई होने लग जाते हैं। उसके लिए आपको कोई बहुत ज्यादा विशेष मेहनत करने नहीं पड़ेगी, अलग से मेहनत करनी नहीं पड़ेगी। जून 2025 के लिए बैच अगर आप एनरोल करना चाहते हैं, पेड क्लास लेना चाहते हैं, तो अभी यूनिट वन से स्टार्ट हो गया है, ठीक। और स्टूडेंट्स ऑनलाइन कम्युनिटी जरूर से आपको हिस्सा होना चाहिए कि उससे आपके कंपटीशन का पता चल जाता है। तो ऊपर जो नंबर लिखा हुआ है वो मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा अपना नाम और प्लेस, तो मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करा दूंगा। और ये हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है। जब आप, जैसे मैंने आपको अभी बताया ना कि आप लिंक्स देख सकते हैं, तो वहां पर भी लिंक दिया हुआ है, आप डायरेक्ट लिंक पे जाकर भी ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। पेपर वन की क्लास नहीं देखते हैं तो भाई देखा कीजिए, क्योंकि पेपर वन जो है वो जरूरी हो गया है आज की डेट में पढ़ाई करना, क्योंकि उसके बदौलत ही आप जेआरएफ प्राप्त करते हैं। Thank you very much student, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को इस वीडियो से बहुत फायदा मिलेगा और आप अपने आगे की रणनीति जो है वो तैयार कर पाएंगे। Thank you, bye bye, all the best.